हेलो दोस्तों, gk chillers में आप सभी का स्वागत है। आज से हम रामायण 1000 प्लस प्रश्नोत्तरी शुरू करेंगे। दोस्तों, इसके काफ़ी पार्ट्स बनेंगे और ये part -1 है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं भगवान राम का नाम लेकर। क्वेश्चन नंबर 1, रामायण के लेखक कौन थे? और दोस्तों इसका राइट आंसर है महर्षि वाल्मीकि, जो कि रामायण के लेखक थे। क्वेश्चन नंबर 2, वाल्मीकि को रामायण लिखने की प्रेरणा किसने दी थी? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों ब्रह्मा ने वाल्मीकि को रामायण लिखने की प्रेरणा दी थी, और किसके द्वारा? नारद जी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 3, रामायण का दूसरा नाम क्या है? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों दशानन वध। क्वेश्चन नंबर 4, रामायण में कुल कितने श्लोक है? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों 24,000 श्लोक। क्वेश्चन नंबर 5, रामायण में कुल कितने सर्ग हैं? दोस्तों आप भी यह सोच रहे होंगे कि यह सर्ग का मतलब क्या है, तो मैं बता दूं, जैसे मैथ्स और साइंस में बहुत सारी यूनिट होती है और उनमें बहुत सारे चैप्टर होते हैं, ठीक उसी प्रकार रामायण में अध्याय होते हैं और उनके अंदर सर्ग होते हैं। तो आइए जानते हैं कि रामायण में कुल कितने सर्ग हैं। तो रामायण में दोस्तों 500 सर्ग हैं। क्वेश्चन नंबर 6, रामायण में कुल कितने अध्याय हैं? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों रामायण में कुल 7 अध्याय हैं। क्वेश्चन नंबर 7, रामायण के अध्यायों को क्या कहते हैं? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों कांड। और दोस्तों रामायण के अध्यायों को तो कांड कहते हैं, लेकिन महाभारत के अध्यायों को पर्व कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, रामायण के 7 कांड यानी अध्याय कौन-कौन से हैं? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों फर्स्ट बालकांड, सेकंड पर हमारा आता है अयोध्या कांड, थर्ड पर अरण्यकांड, फोर्थ किष्किंधा कांड, फिफ्थ सुंदरकांड जो कि पूरा हनुमान जी के ऊपर है, सिक्स्थ लंका कांड जिसका दूसरा नाम युद्ध कांड है, और सेवन्थ उत्तरकांड। ये सभी 7 अध्याय रामायण के 7 कांड कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, वाल्मीकि रामायण की रचना किस छंद में हुई? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों वाल्मीकि रामायण की रचना अनुष्टुप छंद में हुई थी। क्वेश्चन नंबर 10, रामायण में सबसे बड़ा और सबसे छोटा कांड कौन सा है?
और दोस्तों इसका राइट आंसर है सबसे बड़ा कांड बाल कांड और सबसे छोटा कांड रामायण में किष्किंधा कांड है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, रामचरितमानस के रचनाकार का नाम बताओ। एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों Goswami Tulsidas. Question number twelve, Shri Hanuman Chalisa की रचना किसने की थी? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों गोस्वामी तुलसीदास जी ने ही श्री हनुमान चालीसा की रचना की थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तुलसीदास जी ने रामचरितमानस लिखना कब आरंभ किया था? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों रामनवमी के दिन, और उस दिन वार क्या था? मंगलवार। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, रामचरितमानस के लेखन का कार्य संपन्न कब हुआ था? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों राम विवाह के दिन, और उस दिन तिथि थी मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, रामचरितमानस में कुल कितने श्लोक हैं? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों दस हजार नौ सौ दो श्लोक। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, रामचरितमानस को लिखने में कुल कितना समय लगा था? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों दो वर्ष सात महीने और छब्बीस दिन। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, रामायण का संबंध किस युग से है? एंड इसका आंसर है त्रेता युग से। क्वेश्चन नंबर एटीन, धरती पर सबसे पहले जन्म लेने वाले व्यक्ति कौन थे? एंड इसका राइट आंसर दोस्तों मनु, जो कि धरती पर आने वाले पहले व्यक्ति थे और इनसे उत्पन्न हुई संतान ही मानव कहलाए और इस प्रकार जन्म हुआ मानव जाति का। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, अयोध्या का सर्वप्रथम निर्माण किसने कराया था? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों धरती के पहले व्यक्ति मनु ने। और इस वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन, मनु की पत्नी का क्या नाम था? एंड इसका राइट आंसर है दोस्तों शतरूपा।